Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना deep learning playlist continue करेंगे। लास्ट uh, वीडियो में हमने पूलिंग पढ़ा था और आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एक जो सी एन एन होता है उसका आर्किटेक्चर कैसा होता है, ठीक है। लास्ट तीन वीडियोस में जो चीज़ें हमने कवर की, कॉन्वोल्यूशन, पैडिंग, स्ट्राइड और पूलिंग, इन सबको मिला करके आप एक CNN Architecture कैसे बना सकते हो वो हम लोग आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। ऑल्सो हम लोग एक और चीज़ करेंगे इस वीडियो में कि हम लोग एक uh, बना बनाया CNN Architecture discuss करेंगे जिसका नाम है LeNet-5। So this was kind of the first C N N that Yann LeCun build in 1998, ठीक है। और ये जो LeNet-5 है ये काइंड ऑफ एक फाउंडेशनल आइडिया की तरह है सी एन एन में, तो आपको इसके बारे में पता होना ज़रूरी है। तो मैं आपको बताऊंगा कि LeNet-5 का आर्किटेक्चर कैसा था जो यान लीकुन ने 1998 में बनाया, और फिर मैं उसको केरास में कोड करके भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है। So all and all video will be easy because जो भी डिफ़िकल्ट चीज़ें थी वो हमने पढ़ ली, अब बस हमें उसको बस इंटीग्रेट करना है इस वीडियो में और वो समझना काफ़ी आसान होगा, but it would be interesting as well. So let's start the video. So अभी तक हमने सी एन एन पढ़ते हुए तीन इंपॉर्टेंट आइडियाज़ के ऊपर काम किया। uh, सबसे पहला हमने पढ़ा था कॉन्वोल्यूशन ऑपरेशन, उसके बाद हमने पढ़ा पैडिंग और स्ट्राइड क्या होता है, और हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा पूलिंग का कॉन्सेप्ट। अब यही तीनों कॉन्सेप्ट्स को मिला करके आप एक सी एन एन का आर्किटेक्चर तैयार कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि एक बेसिक CNN Architecture दिखता कैसा है, और फिर हम उसी के ऊपर एक और डिस्कशन करेंगे जहाँ पे हम डिस्कस करेंगे यान लीकुन ने जब पहला CNN Architecture बनाया था 98 में, जिसका नाम है LeNet, वो कैसा दिखता है, ठीक है। तो ध्यान से देखना, अगला 5-10 minute is very important. So we are going to discuss कि एक simple C N N convolution neural network दिखता कैसा है, उसका आर्किटेक्चर कैसा होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास एक इनपुट होता है। इनपुट जनरली आपका एक आर जी बी इमेज होता है। uh, कुछ भी आप इसका साइज़ ले सकते हो, थोड़ी देर के लिए मान लो कि thirty two cross thirty two cross three है। आप इसको पास करते हो अपने कॉन्वोल्यूशन लेयर में, ठीक है। और कॉन्वोल्यूशन लेयर में फिल्टर्स होते हैं जिनको आप कर्नल्स भी बोलते हो। तो कितने भी फिल्टर्स हो सकते हैं, थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं कि तीन फिल्टर्स हम ले रहे हैं। तो ये रहा पहला फिल्टर, ये रहा दूसरा और ये रहा तीसरा, और ये तीनों के तीनों थ्री चैनल फिल्टर्स हैं क्योंकि हमारा इनपुट थ्री चैनल है।
राइट। अब क्या होगा कि यहाँ पर this is your convolution layer one, con one बोल सकते हो। अब ये हमें एक फीचर मैप जनरेट करके देगा, ये हमने पढ़ा था। सो, हमारे पास एक फीचर मैप आ जाएगा which will basically be a volume, ठीक है। This is our feature map. So इसका भी नंबर ऑफ चैनल्स थ्री ही होंगे because there are three filters, और बाकी जो भी साइज़ होगा डिपेंडिंग ऑन द फिल्टर जो भी है, ठीक है। अब आप क्या करते हो, ये जो आपका कॉन्वोल्यूशन, अ, के बाद जो फीचर मैप मिलता है इसके ऊपर आप अप्लाई करते हो, अ, कुछ भी non linear activation function like ReLU. So basically ये सेट ऑफ नंबर्स हैं, इन सबको आप रेल्यू से पास कर देते हो। और इतना करने के बाद अब आप क्या करते हो, अब यहाँ पर you pass it through a pooling layer, आप पूलिंग लेयर में इसको पास कर देते हो, ठीक है। पूलिंग लेयर से पास करने पे, uh, you will again get some tensor, ठीक है। सो टेंसर मिल गया। अब इसके बाद आप क्या कर सकते हो, फिर से चाहो तो यहाँ पे by the way this is our pooling one, right, और ये रहा हमारा टेंसर। अब आप चाहो तो वापस इसके ऊपर फिर से और कॉन्वोल्यूशन लेयर्स अप्लाई कर सकते हो, like you can apply one more convolution layer, let's call it conv two. फिर कॉन्वोल्यूशन लगाया तो you can apply one more pooling layer, let's call it pool two. और ऐसा आप कितने भी बार कर सकते हो, ठीक है। वंस यू आर डन, अब आप क्या करते हो, आपके पास ये जो टेंसर आता है फाइनली, ये जो टेंसर आता है आप इसको फ्लैटन कर देते हो, फ्लैटन कर देते हो। फ्लैटन करने का मतलब ये अभी थ्री डायमेंशन में है, आप इसको वन डी में लेके आते हो, ठीक है। और मान लो बेसिकली वो ऐसे सेट ऑफ नंबर्स बन गए। अब आप क्या करते हो, आप एक फुली कनेक्टेड लेयर लाते हो जो आपने ए एन एन में पढ़ा था, और फुली कनेक्टेड लेयर के थ्रू उसको पास करते हो। और आप चाहो तो कितने भी फुली कनेक्टेड लेयर्स लगा सकते हो। और लास्ट में आपका आउटपुट लेयर होता है। अगर आप बाइनरी क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम कर रहे हो तो आप सिग्मॉइड लगा के, आ, एक सिंगल नोड के थ्रू करते हो। अगर आप, आ, मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन कर रहे हो तो आप सॉफ्ट मैक्स लगा के मल्टीपल नोड्स के थ्रू करते हो।
और यहाँ से आपको आपका आउटपुट मिल जाता है। सो, ये एक बेसिक आर्किटेक्चर है, ठीक है। सी एन एन जब भी बनेगा आप नोटिस करोगे वो इसी आर्किटेक्चर के थ्रू बनेगा। मैं एक बार आपको रिवाइज करके बताता हूँ। आपका इमेज होता है जिसको आप पास करते हो कॉन्वोल्यूशन लेयर के थ्रू। कॉन्वोल्यूशन लेयर में फिल्टर्स होते हैं। कॉन्वोल्यूशन लेयर के साथ जनरली आप हमेशा पूलिंग लेयर यूज़ करते हो। आप चाहो तो आप और ज़्यादा कॉन्वोल्यूशन लेयर्स यूज़ कर सकते हो अलॉन्ग साइड पूलिंग लेयर। एक बार जब आप ये कर चुके हो तो आपको जो टेंसर मिलता है, आपको जो टेंसर मिल रहा है आप उसको फ्लैटन करते हो यूजिंग अ फ्लैटन लेयर, और फिर आप उसको पास करते हो to a fully connected layer, ठीक है। फिर आप चाहो तो कितने भी फुली कनेक्टेड लेयर लगा सकते हो डिपेंडिंग ऑन योर प्रॉब्लम। और फिर फाइनली आपका आउटपुट लेयर होता है जो आपको यहाँ पे आउटपुट देता है। So this is the most common CNN architecture. अब इसी में क्या होता है कि लोग थोड़े-थोड़े चेंजेस करके अलग-अलग आर्किटेक्चर्स बनाते हैं। जैसे नंबर ऑफ कॉन्वोल्यूशन लेयर कितने हैं, इसको वेरी करने पे you can get different kind of architectures. Convolution layer में नंबर ऑफ फिल्टर्स कितने हैं, इसके बेसिस पे you can get different, uh, architectures. Uh, आपका स्ट्राइड का वैल्यू क्या है, पैडिंग है कि नहीं, आपके फुली कनेक्टेड लेयर में नोड्स कितने हैं, ठीक है, number of fully connected layers कितने हैं, uh, आपका एक्टिवेशन फंक्शन क्या है, ठीक है, आप ड्रॉप आउट यूज़ कर रहे हो कि नहीं, आप बैच नॉर्मलाइजेशन यूज़ कर रहे हो कि नहीं। So you get the idea. ये बेसिक आइडिया है और इसमें आप इन सारी चीज़ों के थ्रू वेरिएशन लाते हो और फिर अलग-अलग टाइप के आर्किटेक्चर्स बनाते हो। ओवर द ईयर्स, जब से इमेज नेट कॉम्पिटिशन चल रहा है, ImageNet is a very famous competition जहाँ पर आपको एक बहुत कॉम्प्लेक्स इमेज क्लासिफिकेशन टास्क करना होता है। वहाँ पे बहुत सारे रिसर्चर्स अपना सी एन एन मॉडल लेके आते हैं। तो ओवर द ईयर्स अलग-अलग CNN Architectures आए हैं। जो सबसे पहला CNN Architecture था जो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे उसका नाम है LeNet, जिसको यान लीकुन ने बनाया था। उसके बाद फिर एलेक्स नेट बोल करके एक और आर्किटेक्चर आया। फिर there was Google LeNet, then there was V G G net, then, uh, ResNet, then inception module. So ये सारे के सारे हम लोग आर्किटेक्चर्स आगे स्टडी करेंगे। सो, अभी तक आपको बस इतना समझना है कि अगर आपको खुद का CNN Architecture बनाना है तो आपको ये प्रिंसिपल फॉलो करना है। इमेज इनपुट लेयर में, उसके बाद कॉन्वोल्यूशन पूलिंग के कॉम्बिनेशन आप कितने भी बना सकते हो, फिर आप उसको फ्लैटन करोगे और फुली कनेक्टेड लेयर में पास करके you will pass it to the output layer. ठीक है, अब हम लोग आज के वीडियो में क्या करने वाले हैं, एक काइंड ऑफ स्टडी करने के लिए वी विल डिस्कस LeNet का आर्किटेक्चर। ठीक है, और फिर मैं उसको केराज में भी आपको बना के दिखाऊंगा। ठीक है, तो आई होप अभी तक का डिस्कशन आपको समझ में आ रहा है। तो यान लीकुन, जिनको CNN का फादर भी बोला जाता है, वो 1989 से CNNs के ऊपर काम कर रहे थे और उन्होंने 1998 में पेपर पब्लिश किया जहाँ पे उन्होंने LeNet के बारे में बताया। So LeNet is basically a convolution neural network जिसको उन्होंने यूज़ किया था यूएस नेवी के पोस्टल सर्विस का एक प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए, जहाँ पे उनको machine written pin codes read करने थे। ठीक है, उस काम के लिए उन्होंने LeNet बनाया। LeNet का नाम LeNet-5 भी है बिकॉज इसमें पांच layers होते हैं। ठीक है, तो अभी मैं आपको LeNet का आर्किटेक्चर दिखाऊंगा और उसके बाद मैं आपको केराज में वो आर्किटेक्चर बना के भी दिखाऊंगा। ठीक है, सो LeNet जो है आ, वो इनपुट में एक्सपेक्ट करता है कि उसको 32 बाय 32 का इनपुट इमेज मिले। ठीक है, अब इसको हम पास करते हैं थ्रू अ कॉन्वोल्यूशन लेयर। ठीक है, अब इस कॉन्वोल्यूशन लेयर का नंबर ऑफ फिल्टर्स कितने हैं? नंबर ऑफ फिल्टर्स हैं सिक्स। ओके, और इसका जो साइज है फिल्टर का वो है फाइव क्रॉस फाइव। ओके, अब इसको फिर यान लिकुन ने क्या किया, इसके बाद उन्होंने लगाया एक average pooling layer, not max pooling, average pooling with same receptive field of two cross two and stride size of two. ठीक है, उसके बाद उन्होंने फिर से इस कॉम्बिनेशन को रिपीट किया। उन्होंने फिर एक और कॉन्वोल्यूशन लेयर लगाया और इस बार उन्होंने नंबर ऑफ फिल्टर्स रखे sixteen of size five cross five. ठीक है, और उन्होंने फिर से एवरेज पूलिंग लगाया with the same setting, that is two cross two and stride of two. ठीक है, इतना करने के बाद उन्होंने क्या किया, इसको फ्लैटन किया। फ्लैटन करते ही आपको एक वन डी टेंसर मिल गया, this is a one D tensor. इसको फिर उन्होंने एक फुली कनेक्टेड, अ, लेयर में पास किया जिसमें देर वर 120 न्यूरॉन्स, ठीक है। फिर उन्होंने एक और फुली कनेक्टेड लेयर लगाया with, uh, if I remember correctly 84 neurons, ठीक है। और फाइनली सिंस उनको डिजिट्स रिकॉग्नाइज करने थे, उन्होंने एक सॉफ्टमैक्स लेयर लगाया एज आउटपुट जो अलग-अलग डिजिट्स को क्लासीफाई कर पाए। So this was the architecture of LeNet, ठीक है। This was the architecture of LeNet. बहुत ही सिंपल, uh, सी एन एन है ये, but this was the first C N N जिसने एक एक्चुअल प्रॉब्लम को सॉल्व किया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप थोड़े कैलकुलेशंस अपने दिमाग में भी कर सकते हो। सो 32 बाई 32 है और यहाँ पे पैडिंग वगैरह कुछ नहीं है, तो आपका जो टेंसर होगा, अ, उसका यहाँ पे साइज़ हो जाएगा 28 बाई 28 बाई 6, ठीक है। इस कॉन्वोल्यूशन लेयर पे आप करके देख लो, ठीक है। इसको आप जैसे ही फिर इस पूलिंग लेयर पे दोगे तो इस पूलिंग लेयर पे साइज हो जाएगा 14 कॉमा 14 कॉमा 6, ठीक है। फिर आप इस टेंसर को जब आप इस कॉन्वोल्यूशन लेयर में भेजोगे तो आपका साइज हो जाएगा इस जगह पे 10 कॉमा 10 कॉमा 16, बिकॉज आपके टोटल मिला के, अ, देर आर 16 फिल्टर्स। इस वाले में मैंने जैसा बताया था देर आर 16 फिल्टर्स। और फिर आप जब यहाँ से डेटा इसमें भेजोगे तो फिर आपका साइज हो जाएगा 5 कॉमा 5 कॉमा 16। फिर आप इसको फ्लैटन करोगे, ये रहा फ्लैटन वाला लेयर, तो यहाँ पे ये हो जाएगा 25 मल्टीप्लाइड बाई 16, 400। फिर आप 400 को यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास 400 इनपुट है, इसको आपने इस लेयर में भेजा तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वेट्स हो जाएँगे 400 इंटू 120। उसके बाद यहाँ पे आपके नंबर ऑफ वेट्स हो जाएँगे 120 मल्टीप्लाइड बाई 84 और यहाँ पे हो जाएगा 84 मल्टीप्लाइड बाई 10 because there are 10 digits, ठीक है। तो this is how the data will move. So this was the architecture and you can see कुछ बहुत खास नहीं है, इस तरह के आर्किटेक्चर्स आप भी डेवलप कर सकते हो। अ, एक दो चीज़ बस आपको हमेशा याद रखना है कि कॉन्वोल्यूशन यूज़ कर रहे हो तो जनरली आप पूलिंग लेयर यूज़ करोगे। एक पॉइंट पे जाके आपको फ्लैटन करना है और फिर फुली कनेक्टेड लेयर अटैच करना है। ये एक काइंड ऑफ कॉमन पैटर्न आपको आगे दिखाई देगा। एक चीज़ और आपको याद रखनी है कि इन दोनों को मिला करके एक लेयर बोला जा रहा है, ठीक है, इन दोनों को मिला के एक लेयर बोला जा रहा है। तो this is layer number one, this is layer number two, this is layer number three, this is layer number four और ये रहा मेरा output layer. That is why हम इसको LeNet-5 बोलते हैं, ठीक है। एक चीज़ और आपको आगे देखने को मिलेगी कि जैसे जैसे आप डीपर जाते हो अपने कॉन्वोल्यूशन, अ, न्यूरल नेटवर्क में, जनरली आपका फिल्टर साइज बढ़ते जाता है। ये एक और चीज़ आप आगे नोटिस करोगे, ठीक है। जब हम आगे और आर्किटेक्चर्स पढ़ेंगे फ्यूचर में, हमें, अ, जैसा मैंने ऊपर बताया, हमें एलेक्स नेट पढ़ना है, हमें, हमें एलेक्स नेट पढ़ना है, हमें वी जी जी नेट पढ़ना है, हमें रेजनेट पढ़ना है, हमें इंसेप्शन मॉड्यूल पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें हमें आगे पढ़नी है, तो वहाँ पर कुछ और इंटरेस्टिंग आइडियाज़ हम धीरे-धीरे एक्यूमुलेट करेंगे। अब अभी जो आपने LeNet का आर्किटेक्चर सीखा, इसको हम लोग केरास में करके दिखाते हैं। सो कोड मैंने पहले से लिख रखा है। अ, यहाँ पे मैंने चीज़ों को इंपोर्ट किया है, यहाँ पे मैंने एमनिस्ट वाले डेटा को इंपोर्ट किया है। ऐसे कुछ इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने मॉडल ट्रेन नहीं किया है। और यहाँ पर मैंने अपना LeNet का आर्किटेक्चर बनाया है। सो यू कैन सी हमारे पास सबसे पहले there is a conv two D layer और उसके ठीक बाद average pooling two D layer, ठीक है। और उसके बाद फिर से कॉन्व टू डी लेयर जिसके साथ एक और average pooling two D layer. फिर हमने डेटा को फ्लैटन किया है और उसके बाद हमारे तीन फुली कनेक्टेड layers हैं, 120, 84 एंड 10, ठीक है। अब यहाँ पे नोटिस करने वाली चीज़ें क्या-क्या हैं कि पहले कॉन्वोल्यूशन लेयर में हमने 6 फिल्टर्स या कर्नल्स यूज़ किए हैं, दूसरे वाले में 16 यूज़ किए हैं। कर्नल साइज फाइव बाय फाइव है, स्ट्राइड 1 है, पैडिंग नहीं है। एवरेज पूलिंग टू डी में पूल साइज टू बाई टू है, स्ट्राइड 2 है, ठीक है। एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ मैंने आपको बताया नहीं है वो ये है कि LeNet-5 में जो एक्टिवेशन फंक्शन आपको थ्रू आउट दिखाई देगा वो टैन एच है, रेल्यू नहीं है। जो आपको आजकल के जो सी एन एन आर्किटेक्चर्स होते हैं वहाँ पे आपको रेल्यू दिखाई देगा, बट बैक इन 1998 जब यान लिकून इसको बना रहे थे उस टाइम पे जो सबसे अच्छा एक्टिवेशन फंक्शन था दैट वाज टैन एच। तो उन्होंने टैन एच यूज़ किया है, दैट इज़ वाई मैंने भी इस आर्किटेक्चर में टैन एच यूज़ किया है, ठीक है। और ये रही इसकी summary. So you can see हमने thirty two by thirty two से स्टार्ट किया था, thirty two by thirty two से स्टार्ट किया था और हमारे पास पहले कॉन्वोल्यूशन को लगाने के बाद twenty eight by twenty eight comma six अपने पास, अ, टेंसर है। उसके ऊपर जैसे आपने एवरेज पूलिंग लगाया 14 14 6 बन गया। फिर से दोबारा कॉन्वोल्यूशन लगाया विद 16 फिल्टर्स, 10 10 16 बन गया।
उसके बाद फिर से एवरेज पूलिंग लगाया, फाइव फाइव सिक्सटीन बन गया। उसके बाद आपने फ्लैटन किया, चार सौ बन गया, फिर एक सौ बीस, एटी फोर, टेन, ठीक है। यहाँ पर you can easily go and count the parameters. Parameter will include both the weights and the biases, ठीक है। एक चीज़ और मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, पूलिंग लेयर से अटैच्ड कोई पैरामीटर्स नहीं होंगे बिकॉज कोई ट्रेनिंग नहीं होती है पूलिंग के आ-, आ-, आसपास। सिमिलरली फ्लैटन करने के ऑपरेशन में भी there is no training involve, so there are no parameters. So yeah this is C N N with around sixty thousand parameters, जो कि थोड़ा कम है, मतलब जनरली सी एन एन जो होते हैं उनका पैरामीटर बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो आई वुड रिकमेंड एक बार आप वीडियो को देखने के बाद खुद से इसको बनाने की कोशिश करना। मैंने मॉडल को ट्रेन नहीं किया है, आप मॉडल को ट्रेन करके भी देख सकते हो, इतना आपको आता है। मैं फ्यूचर में जब कुछ प्रोजेक्ट्स करूँगा वहाँ पे मैं आपको मॉडल ट्रेन करके दिखाऊंगा। बट या दिस इज़ LeNet और, uh, बहुत ही बेसिक है, but this is the building block. आगे के आर्किटेक्चर्स इसके प्रिंसिपल्स को यूज़ करेंगे, ठीक है। सो आई होप आपको ये पूरी चीज़ समझ में आ गई।
So that's it for the video guys. I hope आपको ये वीडियो समझ में आया। अ, अब हम लोग LeNet-5 देख चुके हैं, धीरे-धीरे हम लोग कुछ और, अ, CNN architectures discuss करेंगे, बट उसके पहले मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ और वो है सी एन एन और ए एन एन के बीच का डिफरेंस, ठीक है। वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और उसके बाद मैं आपको एक छोटा सा प्रोजेक्ट बना के दिखाऊंगा जहाँ पर मैं एक CNN Architecture खुद से बना करके उसको ट्रेन करके दिखाऊंगा, ठीक है। सो वो उसके नेक्स्ट वीडियो का प्लान है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe. That's it from my side, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।